Hello friends, welcome back to my channel kitchen with Shraddha. आज मैं आप लोगों के लिए अष्टमी नवमी पर बनने वाले Kale chane ki recipe लेकर आई हूँ। इन चनों को मैंने बिल्कुल अलग तरह से बनाया है। जिस तरह से हम लोग भंडारे में चने खाते हैं, मैंने उसी तरह से इन चनों को बनाया है। फ्रेंड्स, ये चने बिल्कुल डिफरेंस तरीके से बने हैं और ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। जैसे हम लोग भंडारे में चने खाते हैं, जो स्वाद भंडारे वाले चनों में आता है, वही स्वाद और वही टेक्सचर इन चनों में आया है। देखने में कितनी टेस्टी लग रहे हैं। चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। चने बनाने के लिए मैंने 1 कप Kale chane को 7 से 8 घंटे के लिए भिगोकर छोड़ दिया था। 7 से 8 घंटे में चने हमारे अच्छे से भीग चुके हैं। मैंने इन्हें साफ़ पानी से अच्छे से धो लिया है और इन्हें कुकर में डालकर 1 गिलास पानी डाल दिया है। साथ में ही मैंने 1 चम्मच घी और आधा चम्मच नमक डालकर कुकर का ढक्कन बंद कर देना है और इसमें 2 से 3 सीटी लगा देनी है। फ्रेंड्स, मैंने कुकर में 2 से 3 सीटी भी लगा दी हैं और कुकर को अब हमें बहुत सावधानी से खोलना है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने कुकर को खोल दिया है और मैं चम्मच से चने को चेक कर रही हूँ। चने हमारे बहुत अच्छे से पक चुके हैं। फ्रेंड्स, मैंने ये मिक्सी का छोटा वाला जार लिया है, जिसमें मैं एक हरी मिर्च को काट के डाल दूँगी। साथ में ही मैंने हरे धनिया को धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया था, उसे भी मैं इस जार में डाल दूँगी और इसके साथ ही मैं इसमें 2 से 3 चम्मच उबले हुए चने डाल दूँगी। साथ ही हमें इसमें थोड़ा सा पानी डालना है। मैं इसमें चने का पानी ही यूज कर रही हूँ। फ्रेंड्स, चने अभी हमारे गर्म हैं तो अभी हम इसे नहीं पीसेंगे, हल्का सा ठंडा होने के बाद ही पीसेंगे। देखिए फ्रेंड्स, चने हमारे अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब हमें इसका एक अच्छा सा फाइन पेस्ट बना लेना है। फ्रेंड्स, अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको मेरी ये chane ki recipe कैसी लगी। देखिए फ्रेंड्स, पेस्ट हमारा बनके तैयार हो चुका है। मैंने पेस्ट को बिल्कुल बारीक पीस लिया है। अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई में मैंने 1 चम्मच ऑयल डालकर अच्छे से गर्म कर लिया था और उसमें 1 चम्मच जीरा और आधा चम्मच हींग डालकर अच्छे से भून लिया है। साथ में ही मैंने इसमें कटी हुई हरी मिर्च को डाल दिया है और उसे भी अच्छे से भून लेना है। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। मसालों में मैंने 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 3 चम्मच धनिया पाउडर डाल दिए हैं और अच्छे से भून लेना है। साथ में ही मैं इसमें आधा चम्मच भुना हुआ जीरा और आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डालूंगी और अच्छे से मसालों को भून लूँगी।
फ्रेंड्स, मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब हमने जो धनिया और चने का पेस्ट बनाया था वो इसमें डालकर अच्छे से हमें चलाते हुए भून लेना है। फ्रेंड्स, जार में थोड़ा सा पेस्ट रह गया था तो मैंने उसमें थोड़ा सा पानी डालकर धोकर उसे भी कढ़ाई में डाल दिया है और इसे बराबर चलाते हुए हमें पका लेना है। मसाले को हमें गाढ़ा होने तक पकाना है। अब इसी टाइम पर हम इसमें 2 चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे और अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर देना है। इस तरह के चने बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। मैंने ये MDH का चना मसाला लिया है और 1 चम्मच के करीब मैं इसमें ये चना मसाला भी डाल दूँगी और अच्छे से मिक्स कर देना है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा मसाला गाढ़ा होने लगा है और ये एक तरफ इकट्ठा होने लगा है। इसी टाइम पर हम इसमें उबले हुए चने डाल देंगे। साथ में ही हमें उसका पानी भी डाल देना है। पानी को हम फेंकेंगे नहीं। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक हमें अपने स्वादानुसार डालना है। नमक हमने चनों को उबालते टाइम भी डाल दिया था, तो इसमें हम थोड़ा कम ही नमक डालेंगे। और इसके साथ ही अब इसमें हम थोड़ी सी कसूरी मेथी को हाथ से मसल कर डाल देंगे और अच्छे से हमें इसमें मिक्स कर देना है। देखिए फ्रेंड्स, चने हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। आपको जितना गाढ़ा रखना है उतना आप इसे और पका लीजिए, चने गाढ़े हो जाएंगे। फ्रेंड्स, चने हमारे बन चुके हैं। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसी टाइम पर इसमें आधा चम्मच के करीब गरम मसाला डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। चने जैसे जैसे ठंडे होंगे वैसे ही ये गाढ़े होते जाएंगे। हमारे भंडारे वाले चने बनकर तैयार हो चुके हैं। हम लोग जब भंडारे में जाते हैं और जो चने हमें भंडारे में खाने को मिलते हैं और हम घर पे आके बनाते हैं तो उस तरह से चने नहीं बना पाते हैं। अगर आप इस तरह से ये चने बनाएंगे तो आपको वही भंडारे वाला स्वाद और वही टेक्सचर मिलेगा। एक बार मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये Kale chane ki recipe कैसी लगी। चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।